Hey guys, welcome back to this video. इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं chapter 8 class11 का, जो कि है cell the unit of life. ठीक है, तो देखिए इसमें हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है। ठीक है, इसमें हम लोगों को पढ़ना है व्हाट इज सेल, ठीक है, cell theory, an overview of cell, prokaryotic cell and eukaryotic cell. ठीक है, यूकैरियोटिक सेल को हम लोग को बहुत ज़्यादा डिटेल में देखना है क्योंकि हर एक ऑर्गेनल्स को हम लोग को डिटेल में देखना है, इसलिए हम लोग कोशिश करेंगे कि इस वीडियो में हम लोग प्रोकैरियोटिक सेल तक पूरा कंप्लीट कर दें। ठीक है, तो चलिए without any delay let's start. When you look around you see both living and non living things. ठीक है, क्या बोला जा रहा है कि जब भी हम लोग देखते हैं अपने आसपास हमें क्या दिखता है, दो चीज़ दिखता है। दो चीज़ क्या, living and non living things. ठीक है, you must have wondered and asked yourself what is it that makes an organism living or what is it that an inanimate things does not have which a living things has. ठीक है, यहाँ पे क्या आपको बोला जा रहा है, आपको बोला जा रहा है कि आप कभी अपने आप से कभी ऐसा कुछ सवाल पूछे हो कि ऐसा चीज़ क्या है जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को लिविंग ऑर्गेनिज्म बनाती है, और जो ऐसा चीज़ क्या है जो कि नॉन लिविंग बीइंग के पास नहीं है और लिविंग बीइंग के पास है, जिससे कि वो लिविंग कहलाता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए नॉन लिविंग का बात नहीं किया गया है, बट इनडायरेक्टली बात किया गया है। क्यों? क्योंकि ये जो इनएनिमेट है, ठीक है, इनएनिमेट का मतलब क्या होता है, नॉन लिविंग बीइंग। ठीक है, क्या, नॉन लिविंग। ठीक है, the answer to this is the presence of the basic unit of life. ठीक है, यहाँ पे देखिए सेल को इनडायरेक्टली क्या बोला जा रहा है, the basic unit of life. ठीक है, the cell in a living organism. ठीक है, इसका आंसर क्या है, सेल, जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में मिलता है। ठीक है, all organism are composed of cell. Her organism के पास क्या होता है, सेल होता है। ठीक है, some are composed of single cell. अगर किसी के पास सिंगल सेल है, ठीक है, तो वो क्या कहलाएंगे, कॉल्ड यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। वहीं अगर किसी जैसे कि वहीं अदर्स लाइक अस, जैसे कि हम, ठीक है, कंपोज्ड ऑफ मेनी सेल। ठीक है, इनके हमारे पास क्या होता है, एक सेल नहीं होके बल्कि बहुत सारे सेल होते हैं। ठीक है, उन्हें हम क्या कहते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। ठीक है, now what is cell? Unicellular organism are capable of first independent existence, ठीक है, second performing the essential function like Performing the essential function of life, ठीक है। यहाँ पे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म एक तो वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रखता है, that means कि वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होता है, ठीक है। और दूसरा कि वो उसके लाइफ के लिए, ठीक है, उसके पास जितन उसका जो लाइफ है उसको जीने के लिए उसको जितने भी फंक्शंस एसेंशियल होते हैं, ठीक है, वो फंक्शंस वो आराम से परफॉर्म कर लेता है, ठीक है। Anything less than a complete structure of a cell does not ensure independent living, ठीक है। अगर कोई भी स्ट्रक्चर है जो कि सेल के स्ट्रक्चर से कम कंप्लीट है, that means कि उसमें सिर्फ ऑर्गेनल्स है, लेट सपोज, ठीक है, वो सेल नहीं है, ठीक है, एक ऑर्गेनल्स की बात कर रहे हैं, मतलब जो ऑर्गेनल्स है वो अकेले लिविंग नहीं कहला सकता है, ठीक है, उसको किसी के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा, ठीक है, तब वो अपना जितने भी एसेंशियल्स लाइफ फंक्शंस है वो सारे वो परफॉर्म कर पाएगा, then वो लिविंग कहलाएगा, ठीक है। Hence cell is the fundamental structure and functional unit of the all organism, all living organism, ठीक है। नाउ एंटोन वॉन लीवेनहुक, बहुत इंपॉर्टेंट है साइंटिस्ट के नाम, आपको याद रखना है। First saw and describe a living cell, ठीक है। देखिए मैं आपको बताती हूँ एंटोन वॉन लीवेनहुक का कहानी, ठीक है। ये जो थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा नॉटी टाइप के इंसान थे, ठीक है। तो ये क्या, इनको क्या हुआ कि ये इनके पेरेंट्स जो थे, ठीक है, वो बोले कि अब तुम जाओ अपने अंकल के चश्मे के दुकान पे जाके काम करो, ठीक है। तो ये अपने अंकल के चश्मे के दुकान पे गए वहाँ पे काम करने, ठीक है। बट वो लीवेनहुक क्या करते थे कि जितने भी टूटे फूटे शीशे थे, ठीक है, that means कि जो जो लेंसेज वहाँ पे बनते थे, ठीक है, उनका कुछ पार्ट बच जाता था, तो वो अपने आप उसको कलेक्ट करके, ठीक है, उससे वो अपना एक माइक्रोस्कोप बनाए, ठीक है, मेड his own microscope, ठीक है, ठीक है, और उससे वो डिस्कवर किए, ठीक है। और ये क्या डिस्कवर किए, ये दिए एनिमल्स क्यूल्स का, ठीक है, एनिमल्स क्यूल्स, ठीक है। और ये कहाँ मिला था इनको, प्रोटोजोआ में ये देखे थे, ठीक है। और ईयर इनका क्या था, ईयर था इनका 1674, 1674, ठीक है। Robert Brown later discover the nucleus, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है रॉबर्ट ब्राउन, Later discover the nucleus. मैं अभी इन सभी का ईयर्स नहीं बताती, ठीक है, मैं हम इसे इसके बाद बहुत अच्छे से टाइमलाइन देखेंगे, ठीक है, और देन हर चीज़ को देखेंगे, ठीक है। The invention of the microscope and its important improvement leading to an electron microscope revealed all the structural detail of the cell, ठीक है। जैसे ही माइक्रोस्कोप का इन्वेंशन हुआ, ठीक है, उसके बाद माइक्रोस्कोप और ज़्यादा इम्प्रूव होते गया, ठीक है, तो उससे इम्प्रूवमेंट, माइक्रोस्कोप में इम्प्रूवमेंट होते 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 एक और माइक्रोस्कोप बना जिसे कि हम लोग आज की डेट में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के नाम से जानते हैं, ठीक है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बना वैसे ही सारे स्ट्रक्चरल डिटेल ऑफ सेल जो है वो रिवील हो गए, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं cell theory. In 1838, Matthias Schleiden, a German botanist, examined a large number of plants. ठीक है, ये क्या किए, एग्जामिन की लार्ज नंबर ऑफ प्लांट्स को and observe that all plants are composed of different kind of cell which is formed by the form the tissue of the plant. ठीक है, in 1838 a scientist named as Matthias Schleiden who was a German botanist, okay, वो क्या किए कि बहुत सारे प्लांट को देखे और उनमें से वो क्या देखे कि हर प्लांट में अलग-अलग तरह के सेल्स प्रेजेंट है, ठीक है, और वो क्या बना रहे, एक टिश्यू बना रहे, ठीक है। And at the same time Theodor Schwann, ठीक है, Theodor Schwann in 1839 a British zoologist studied different type of animal cell, ठीक है, and reported that cell had a thin outer layer which is today known as plasma membrane, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। देखिए जो थियोडर स्वान थे, ठीक है, 1839 में वो स्टडी कर रहे थे different type of animal cell पे, ठीक है, और वो रिपोर्ट क्या किए, वो रिपोर्ट किए कि हर सेल के बाहर एक थिन आउटर लेयर होता है जिसको कि आज की डेट में हम लोग प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं, ठीक है। He also conducted based on his study on plant tissue, ठीक है, और वो प्लांट टिश्यू पे जो पढ़ रहे थे उससे वो कंडक्ट किए, उससे वो कंक्लूड किए, ठीक है। He also concluded based on his study on plant tissue that the presence of cell wall is a unique character of the plant cell, ठीक है। वो जब प्लांट पे भी स्टडी किए थोड़ा सा, ठीक है, तो वो क्या एक कंक्लूजन दिए, कंक्लूजन दिए कि प्लांट सेल के पास एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है, और वो कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि उनके पास सेल वॉल होता है, ठीक है। क्या होता है? सेल वॉल होता है। On the basis of this, Schwann proposed a hypothesis that the body of an animal and plant are composed of cell and product of cell, ठीक है। ये क्या हाइपोथेसिस दिए स्वान प्रपोज क्या किए एक हाइपोथेसिस, ठीक है, और वो हाइपोथेसिस क्या था? The body of animal and plants composed of cell और the product of the cell, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, जब या ये दोनों मिले, ठीक है, ये दोनों एक डिनर पे मिले थे, तो वहाँ पे क्या हुआ, स्केलेटन अपना जितना भी थियरी था, जो भी वो पढ़े थे, ठीक है, वो बताना स्टार्ट किए। तब स्वान भी वहाँ पे प्रेजेंट थे और उन्होंने भी अपना जितना भी स्टडी था, रिपोर्ट्स थे, ठीक है, वो सारा कुछ बताना शुरू किए। तब इन दोनों ने मिलकर एक थियरी बनाया जिसे कि हम लोग सेल थियरी कहते हैं, ठीक है। This theory however did not explain as how new cell are formed, ठीक है। सेल थियरी कुछ तो बताया बट इतना नहीं बता पाया कि न्यू सेल जो है, ठीक है, न्यू सेल कहाँ से आते हैं, ठीक है। देन आते हैं एक और साइंटिस्ट रुडोल्फ विर्चो, ठीक है, in 1855 first explained that cell divide a new cell and new cell are formed from the pre-existing cell, ठीक है। अब 1855 में रुडोल्फ विर्चो आए, ठीक है, और वो क्या कंक्लूजन दिए, वो मॉडिफाई किए सेल थियरी को और क्या बोले कि सेल जो है, ठीक है, वो डिवाइड करता है और न्यू सेल बनाता है, लेकिन वो किससे न्यू सेल बनाएगा, प्री एग्जिस्टिंग सेल से, ठीक है। वो ऐसा नहीं होगा कि हवा में सेल रहेगा तो वो आके बना देगा न्यू सेल, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता है। प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही सेल, नया सेल बन सकता है, ठीक है, जिसे कि हम उन्होंने बोला ओमनिस सेलुलाए सेलुला, ठीक है। ओमनिस मतलब एवरीवेयर, प्रेजेंट एवरीवेयर, ठीक है। He modified the hypothesis of Schleiden and Schwann, ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ modified this hypothesis of Schleiden and Schwann to give the cell theory a final shape, ठीक है। Cell theory as understood today is, आज की डेट में हम लोग सेल थियरी से क्या समझते हैं ये देखते हैं, ठीक है। All living organism are composed of cell, ठीक है, ऑल लिविंग बीइंग जो है वो क्या कंपोज करते हैं, उनके अंदर क्या होता है, सेल होता है एंड प्रोडक्ट ऑफ सेल होता है, ठीक है। और जो सेल है वो आगे जो न्यू सेल बनेगा वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से बनेगा, ठीक है। Now an overview of cell. You have earlier observed cell is an cell in an onion peel और अ ह्यूमन चीक, ठीक है। ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? देखिए जितने भी साइंटिस्ट हैं, ठीक है, मैक्सिमम रिसर्चेस जो हुए हैं, ठीक है, वो किस पे हुए हैं? प्लांट में ओनियन पील्स पे एंड ह्यूमन के चीक पे, ठीक है। Under the microscope let us recollect their structure. The onion cell, which is typically a plant cell, has a distinct cell wall, distinct cell wall as its outer boundary and just within it the cell membrane, that means की plasma membrane, ठीक है। A cell of a human cheek have an outer membrane as a delimiting structure of the cell. Inside each cell a dense membrane bounded structure called nucleus, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Dense membrane bounded structure called nucleus. This nucleus contain the chromosome, ठीक है, कंटेन क्या करेगा? Chromosome, which in turn contain the genetic material और दी डीएनए, ठीक है। ये क्या कंटेन करता है? क्रोमोसोम, क्रोमोसोम कंटेन करता है दी जेनेटिक मटेरियल और दी डीएनए, ठीक है। Cell that have membrane bounded nucleus, cell जिसमें कि मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियाई होता है, ठीक है, उन्हें हम कहते हैं यूकैरियोटिक, ठीक है। Whereas cell lack of membrane bound nucleus are known as prokaryotic, ठीक है। अभी ये सारा कुछ हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, तो अभी बस इतना समझिए, जिस, जिसका डीएनए, जिसका क्रोमोसोम, जिसका जेनेटिक मटेरियल, ठीक है, वो ढका हुआ होगा, कवर से, एक कवर से ढका हुआ होगा, ठीक है, उसे हम कहेंगे यूकैरियोटिक, ठीक है। और जिसका, जिसका जेनेटिक मटेरियल डीएनए या जेनेटिक मटेरियल ओपन होगा, ठीक है, उसे हम कहेंगे प्रोकैरियोटिक, ठीक है। In both prokaryotic and eukaryotic cell a semi fluid matrix called cytoplasm occupy the volume of the cell, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, अब हर एक सेल में सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स होता है, ठीक है, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म बोलते हैं, ठीक है। वो क्या करता है, वो पूरे सेल के अंदर के एरिए को भरा रखता है, ठीक है। The cytoplasm is the main arena of cellular activity in both plant and animal. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है। लाइन क्या है? लाइन है कि साइटोप्लाज्म जो होता है, ठीक है, साइटोप्लाज्म वही एक मेन एरिया है, ठीक है, मेन एरिना है जहाँ पे सारे सेलुलर एक्टिविटीज होते हैं। अगर आप बोलिएगा कि सेल में जितने भी एक्टिविटीज होते हैं, ठीक है, वो कहाँ होता है, तो बहुत सारे बच्चे न्यूक्लियस को पिक करके आते हैं। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस ही कमांड देता है, ठीक है, ऐसा वो सोचते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या बोला जाता है, मेन एरिया कहाँ है जो कि सेल में सेल एक्टिविटी होता है, ठीक है, तो वो न्यूक्लियस नहीं है, न्यूक्लियस ना हो कि ये क्या है, साइटोप्लाज्म। क्योंकि अगर माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया अपना काम कर रहा है तो वो कहाँ कर रहा है, सेल के अंदर, और सेल के अंदर क्या भरा हुआ है, सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स, ठीक है, और उसी के अंदर क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम्स है, ठीक है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स है, ठीक है, ये जितने कुछ भी है, गोल्गी बॉडीज है, ये सारा कुछ कहाँ है, ये अपना काम कहाँ कर रहे हैं, सेल के अंदर कर रहे हैं, और वो है कहाँ, साइटोप्लाज्म में, ठीक है। इसलिए जो मेन एरिना है वो कहाँ है, साइटोप्लाज्म में। आप सभी को बहुत अच्छे से ये लाइन याद रखना है, ठीक है। वेरियस केमिकल रिएक्ट कहाँ होता है, सेल में होता है, ठीक है, इन द लिविंग स्टेट। बहुत सारा केमिकल रिएक्शन होता है, ठीक है, जिससे कि सेल जो है वो लिविंग स्टेट में बना रहता है, ठीक है। Beside the nucleus, the eukaryotic cell have other membranal bound distinct structure called organelles, ठीक है। अगर हम बात करें यूकैरियोटिक सेल में, ठीक है, तो न्यूक्लियस को छोड़ के और भी बहुत सारा स्ट्रक्चर होता है सेल के अंदर, ठीक है, जो कि मेम्ब्रेन बाउंडेड होता है, ठीक है। उन सारे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिल, ठीक है, क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिल्स, ठीक है। लाइक इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, Golgi complex, lysosomes, mitochondria, microbodies, vacuoles, ये सारा कुछ हम लोगों को डिटेल में पढ़ना है इस चैप्टर में, ठीक है। The prokaryotic cell lack such membrane bounded organelles, ठीक है, प्रोकैरियोटिक में नहीं होता है। Ribosome are non membrane bound organelles, ठीक है, राइबोसोम बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स है, ठीक है, इसलिए वो यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक दोनों में ही पाए जाते हैं, ठीक है। Within the cell ribosome are found not only in cytoplasm but also within the two organelles, chloroplast in the plant and the mitochondria in and rough endoplasmic reticulum, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि राइबोसोम जो है, ठीक है, वो सिर्फ साइटोप्लाज्म में ही नहीं मिलते हैं, ठीक है, वो दो ऑर्गेनल्स पर भी मिलते हैं, किसमें, क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है, और माइटोकॉन्ड्रिया और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। देखिए ये कैसा होता है, अगर ये है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जिसको कि ये क्या होते हैं, राइबोसोम होते हैं, ठीक है। राइबोसोम इस तरह से राइबोसोम लगे होने के कारण इस तरह के इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम लोग क्या बोलते हैं, रफ, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा, ठीक है, प्रोटीन बनाएगा। वहीं ये जो स्मूथ है, ठीक है, जिसपे कि राइबोसोम्स नहीं है, राइ-, ये क्या हो गया, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा लिपिड्स, हॉर्मोन्स ठीक है। और यहाँ पे जो हार्मोन्स होते हैं वो जनरली सेक्सुअल हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, sexual hormones. Animal cell contain another non membrane bound organelle called centrosomes which help in cell division, ठीक है। अभी हम लोग चैप्टर 10 जब पढ़ेंगे, ठीक है, cell cycle and cell division, उसमें हम लोग को सेंट्रोसोम का बहुत ज़्यादा उसका मतलब एक्चुअल फंक्शन क्या होता है, ठीक है, वो हम लोगों को पढ़ने मिलेगा। बट यहाँ पे एक शॉर्ट में बताया गया है कि नॉन मेम्ब्रेन बॉन्ड ऑर्गेनल्स एक और होते हैं, ठीक है, और वो क्या होते हैं, सेंट्रोसोम्स, जो कि सेल डिवीजन में काम आते हैं। Cell differ greatly in size, cell का जो साइज है वो बहुत ज़्यादा डिफर करता है, शेप, एक्टिविटी सब कुछ डिफर करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम माइकोप्लाज्मस की बात करें, ठीक है, करें तो वो एक शॉर्टेस्ट सेल है जिसका कि सिर्फ 0.3 माइक्रोमीटर ही लेंथ होता है, ठीक है। While bacteria could be 3 to 5 micrometer, ठीक है। The largest isolated cell is the egg of an ostrich, ठीक है। Among multicellular organism human red blood cell are about 7 nanometer in diameter. Nervous cell are some of the longest cell, ठीक है। Cell also vary greatly in their shape. They may be disc like, polygonal, columnar, cuboidal, thread like और even irregular, ठीक है। The shape of the cell may vary with their function they perform, ठीक है। मे बी कोई सेल दूसरा फंक्शन कर रहा है, इस कारण भी उसका शेप जो है वो वेरी कर सकता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये है रेड ब्लड सेल, बाइकॉनकेव होते हैं, ठीक है। इनका क्या दिया हुआ था, 7 माइक्रोमीटर क्या था इनका डायमीटर, ठीक है। ये है वाइट ब्लड सेल, यहाँ पे देखिए इरेगुलर होता है इसलिए एमीबॉइड लिखा हुआ है। कॉल्यूमनर सेल है, ठीक है, ये हम लोगों ने चैप्टर 7 में पढ़ा है, लॉन्ग एंड नैरो, ठीक है। यहाँ है न्यूरल सेल, नर्व सेल, ठीक है, जो कि क्या है, ब्रांच्ड एंड लॉन्ग है, लॉन्गेस्ट सेल है, ठीक है। यहाँ ट्रैकेड्स है, इलोंगेटेड सेल है, ठीक है। मीजोफिल सेल है, राउंड एंड ओवल, जो कि हमें लीव्स में मिलते हैं, ठीक है। Now prokaryotic cell. The prokaryotic cell are represented by a bacteria, blue green algae, mycoplasma and PPLO, which is known as pleuropneumonia like organism, ठीक है। प्रोकैरियोटिक सेल किसमें मैक्सिमम कहाँ मिल, मतलब किस क्राइटेरिया में आते हैं, बैक्टीरिया हो तो वो प्रोकैरियोटिक हो सकता है, ब्लू ग्रीन एल्गी प्रोकैरियोटिक होते हैं, माइकोप्लाज्मा प्रोकैरियोटिक होते हैं, पीपीएलओ प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म ये प्रोकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। आपको मैं एक चीज़ बता दूं, प्रो कैरियोटिक, ठीक है, ये दो वर्ड से बना है। किससे? दो वर्ड से। दो वर्ड क्या है? प्रो एंड कैरियोटिक, ठीक है। प्रो मतलब बिफोर, ठीक है, प्रो मतलब बिफोर एंड कैरियन मतलब नट लाइक न्यूक्लियस, ठीक है, नट डेंस, ठीक है, ऐसा। तो यहाँ पे इन दोनों का मतलब क्या होता है? बिफोर न्यूक्लियस, ठीक है। वहीं अगर हम यूकैरियोटिक की बात करें, यूकैरियोटिक, ठीक है, तो ये किस दो वर्ड से बना हुआ है? एक तो बना हुआ है यू और एक बना हुआ है कैरियन, ठीक है। यू मतलब होता है ट्रू, ठीक है, एंड कैरियन मतलब हो गया न्यूक्लियस, ठीक है। जिसमें ट्रू न्यूक्लियस होगा, that means कि जिसमें मेम्ब्रेन बॉन्डेड न्यूक्लियस होगा, उन्हें हम कहेंगे यूकैरियोटिक, एंड जिसमें न्यूक्लियस अच्छे से फॉर्म नहीं हुआ है, ठीक है, उसे हम कहेंगे प्रोकैरियोटिक या प्रोकैरियोन्स, ठीक है। There are generally smaller and multiply more rapidly than the eukaryotic cell, ठीक है, स्मॉलर होते हैं और बहुत जल्दी मल्टीप्लाई करते हैं as compare to eukaryotic cell. They may vary gently in the shape and size, ये वेरी कर सकते हैं, ठीक है, शेप एंड साइज में। Four basic shape of the bacteria are bacillus which are rod like, coccus which are spherical, vibrio which are comma shaped and the spirillum which are spiral, ठीक है। Organization of prokaryotic cell is fundamental similar even through the prokaryotic prokaryotes exhibit a wide variety of shape and function, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला जाता है? बोला जा रहा है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है, वो फंडामेंटली सिमिलर होता है, ठीक है, इवन कि वो एक prokaryotes है, ठीक है, लेकिन तो भी इनमें बहुत ज़्यादा वेराइटीज होता है, ठीक है, शेप एंड फंक्शन में, ठीक है। All prokaryotic have a cell wall, ठीक है, क्या होता है? सेल वॉल होता है surrounded by the cell membrane except in mycoplasma. बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सेप्शन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है? सेल वॉल होता है और वो किससे सराउंड होता है? एक सेल मेम्ब्रेन से सराउंडेड होता है, ठीक है। The fluid matrix filled in the cell is the cytoplasm, same, ठीक है। There is no well defined nucleus, ठीक है। The genetic material is basically naked, इसके पास कोई भी इसका कवर नहीं होता जिससे कि ये ढका रहे, ठीक है। Not enveloped by a nuclear membrane, यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है, ठीक है। In addition to the genomic DNA, the single chromosome और सर्कुलर डीएनए, ठीक है। जीनोमिक डीएनए अभी हम लोग देखेंगे क्या होता है, ठीक है, जो कि क्या होता है, सिंगल क्रोमोसोम का होता है और सर्कुलर डीएनए उसको कहा जा सकता है, ठीक है। Many bacteria have similar small circular DNA outside the genomic DNA, ठीक है। The smaller DNA is known as plasmid, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि एक सेल मतलब जो मेन डीएनए होता है, ठीक है, जो कि न्यूक्लियस से कवर नहीं होता है, ठीक है, मेन जहाँ पे जैसे मान लीजिए कि ये एक सेल है, ठीक है, और यहाँ पे है इसका डीएनए, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होता है, एक स्मॉल सा सर्कुलर में सर्कुलरली अरेंज डीएनए होता है, ठीक है, जिसके कि जिसे कि हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मिड्स बोलते हैं, ठीक है। The plasmid DNA confer certain unique phenotypic character to such bacteria, ठीक है। यहाँ पर फिनोटाइपिक कैरेक्टर जो है वो एक बैक्टीरिया को देता है, ठीक है। One such character is resistance to antibodies, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेजिस्टेंस टू एंटीबॉडीज कौन देता है, प्लाज्मिड या तो सर्कुलर डीएनए जो कि आउटसाइड the genomic DNA होता है, ठीक है। In higher classes you will learn that this plasmid DNA is used for the monitor bacterial transformation from with foreign DNA, ठीक है। ये आपको आगे जाकर पढ़ना है कि किस तरह से बैक्टीरिया का ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ठीक है, with foreign DNA. Nuclear membrane is found in eukaryotic, ठीक है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होता है वो कहाँ मिलता है हमें, यूकैरियोटिक में मिलता है। No organelles like the one in the eukaryotic are found in the prokaryotic, ठीक है, एक्सेप्ट फॉर द राइबोसोम जो कि आपको बताया गया था पहले, ठीक है। That means इस लाइन का मतलब ये होता है कि आपको कोई भी ऑर्गेनल्स जिसमें कोई भी ऑर्गेनल्स जो कि यूकैरियोटिक में मिलता है, ठीक है, यूकैरियोट्स में मिलता है, वो आपको यहाँ पे prokaryotes में नहीं मिलता एक्सेप्ट दी राइबोसोम, ठीक है। Prokaryotic have something unique in the form of in conclusion a specialized differentiated form of cell membrane called mesosome is the characteristic of the prokaryotes। जिसमें मीजोसोम्स है, ठीक है, वहाँ पे एक डिफरेंशिएट किया हुआ एक सेल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, जिसको कि मीजोसोम बोला जाता है, ठीक है। क्या बोला जाता है, मीजोसोम, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। वो एक क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है किसका, prokaryotes का, ठीक है। They are essentially infolding of the cell membrane, ठीक है, infolding of the cell membrane में ये काम आता है। Now the cell envelope and its modification.
Most prokaryotic cell, particularly the bacterial cell, have a chemical complex cell envelope. ठीक है, इनके पास क्या होता है, इन्वेलप होता है, chemically complex cell envelope. The cell envelope consists of a tightly bounded three-layered structure that is outermost glycocalyx followed by the cell wall and the plasma membrane. ठीक है, although each layer of an envelope perform the distinct feature, distinct function, ठीक है, इन सभी का functions अलग-अलग होता है। They act like, they act together as a single protective unit. लेकिन ये क्या करते हैं, एक्ट एक साथ करते हैं जैसे कि ये एक सिंगल प्रोटेक्टिव यूनिट है। Bacteria can be classified into two groups. Bacteria को हम लोग दो ग्रुप में क्लासीफाई कर सकते हैं on the basis of the difference in the cell envelope, ठीक है, and the manner in which they respond to the staining procedure developed by the Gram, with those who take up the Gram stain are gram positive and those who other does not are gram negative bacteria. ये आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, इतना में आपको नहीं कुछ समझ में आने वाला है, ठीक है। तो अभी ये हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। Glycocalyx differ in the composition and thickness among the different bacteria. ठीक है, ये डिफर करता है इसका कॉम्पोजिशन और इसका थिकनेस कितना होगा हर एक बैक्टीरिया में। If could be the loose sheath called slime layer in some while in other may be thick or tough which is called capsule. किसी किसी में लूज शीथ जैसा प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्लाइम लेयर बोलते हैं। किसी किसी में थिक और टफ होता है उसे हम लोग कैप्सूल बोलते हैं। The cell wall determine the shape of the cell. यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट लाइन दिया हुआ है कि सेल वॉल ही जो है वो डिटरमाइन करेगा कि शेप ऑफ सेल कैसा होगा, ठीक है, and provide a strong structural support to prevent the bacterial form bursting और कोलैप्सिंग, ठीक है, एक दूसरे से कोलैप्स करने या फटने से बचाता है कौन, सेल वॉल, ठीक है। The plasma membrane is selectively membrane in the nature and interact with the outside world. Plasma membrane बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होता है फॉर परमिएबल, that means कि वो हर चीज़ को बैक्टीरिया के अंदर नहीं आने देता, ठीक है। This membrane is similar structure that of the eukaryotic, एकदम सेम स्ट्रक्चर होता है जैसा कि यूकैरियोटिक में होता है, ठीक है। A special membranous structure which is known as mesosomes which form by the extension of plasma membrane into the cell, ठीक है। These extension are form of vesicle, ठीक है, form of vesicle, tubules and lamina, lamellae, ठीक है। They help in cell wall formation, ये क्या करता है, सेल वॉल फॉर्मेशन में हेल्प करता है, डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करता है, ठीक है, and distribution of daughter cell में भी हेल्प करता है, ठीक है। They also help in respiration, secretion process और increase in the surface area of the plasma membrane and enzymatic content, ठीक है।
In some prokaryotes like cyanobacteria, अब हम लोग किसका बात कर रहे हैं, साइनोबैक्टीरिया, that means कि ब्लू ग्रीन एल्गी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। They are other membranous extension in the cytoplasm which is called as chromatophores, ठीक है, क्या बोलते हैं, क्रोमेटोफोर्स, विच कंटेन पिगमेंट, जिसमें कि पिगमेंट्स होते हैं, ठीक है। ये क्या है, मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन है, किसमें, साइटोप्लाज्म में उनके, ठीक है। बैक्टीरिया सेल में भी मोटाइल और नॉन मोटाइल। मोटाइल मतलब मोटा नहीं, ठीक है, मोटाइल मतलब कि वो मूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बैक्टीरिया मूवमेंट कर सकता है तो वो मोटाइल है, अगर वो मूवमेंट नहीं कर सकता है that means कि वो नॉन मोटाइल है। If motile they have thin filamentous extension from their cell wall which is known as flagella, ठीक है। अगर वो मूवमेंट करते हैं तो उनके पास क्या होगा, फिलामेंट्स होगा, ठीक है। और फिलामेंट्स कहाँ से निकला होगा, उनके सेल वॉल से निकला होगा, जिसको कि फिलामेंटस एक्सटेंशन निकला होगा, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लैजेला, ठीक है। Bacteria show a range of number and arrangement of flagella. यहाँ पे जितने भी रेंजेस और रेंजेस और अरेंजमेंट ऑफ फ्लैजेला है, ठीक है, ये हम लोगों ने चैप्टर 4 में पढ़ा था, आ, शायद चैप्टर 4 में ही हम लोगों ने पढ़ा था, जिसमें कि टेबल था, नहीं एल्गी में हम लोगों ने देखा था शायद, हाँ एल्गी में, जिसमें कि टाइप ऑफ एल्गी थे, ठीक है। हम लोगों ने फ्लैजेला के अरेंजमेंट के बारे में भी हम लोगों ने देखा था, ठीक है। The bacterial flagellum is composed of 3 parts, ठीक है, 3 पार्ट्स होते हैं, filament, hook and basal body. Bacteria 3 parts में कंपोज्ड होते हैं, ठीक है। फ्लैजेला उनका कौन सा, पहला filament, hook and basal body. The filament is the longest portion, longest portion होता है, ठीक है, extended from the cell surface to the outside, ठीक है, वो सेल सेल बॉडी से लेके सेल सरफेस से लेके आउटसाइड तक निकले होते हैं, ठीक है। बिसाइड फ्लैजेला, पिली और fimbriae are also surface structure of the bacteria but do not play a role in motility, ठीक है। The pili is elongated tubular structure made up of a special protein, ठीक है। पिली क्या है, ये देखिए, जैसे जैसे let's suppose कि ये एक बैक्टीरिया है, ठीक है, यहाँ से इसका क्या निकला हुआ है, ये है फ्लैजेला, ठीक है, ये है फ्लैजेला। यहाँ पे क्या होता है, एक छोटा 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 हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकला होता है पूरे बॉडी के आ, चारों तरफ, ठीक है। ये क्या होते हैं, पिली होते हैं या तो फिम्ब्री होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये मोटिलिटी में तो हेल्प नहीं करते, बट ये एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि इनको खाने से एब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करता है, बहुत सारा हेल्प करता है, बहुत सारे चीज़ में हेल्प करता है। देखिए अभी हम लोग पढ़ते हैं ये क्या होता है, इलोंगेटेड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जो कि किससे बना होता है, स्पेशल प्रोटीन से। वहीं फिम्ब्री जो होता है स्मॉल ब्रिसल लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, sprouting out to the cell, वो सेल से बाहर निकला होता है। In some bacteria they are known to help to attach the bacteria to the rock, steam also in the host tissue, ठीक है। अगर बैक्टीरिया किसी टिश्यू के साथ जाता है या किसी खाने पे बैठता है या रॉक पे बैठता है, ठीक है, तो वो उन सबसे चिपक के बैठने में, अटैच होके बैठने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, ठीक है। Now ribosome and inclusion bodies, ठीक है। In prokaryotes ribosome are associated with the plasma membrane of the cell, ठीक है। ये कहाँ होता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास होता है, ठीक है। ये approx 15 nanometre to 20 nanometre in size होते हैं, ठीक है। Are made up of two sub units, यहाँ पे दो सब यूनिट्स के बने होते हैं राइबोसोम, ठीक है। पहला सब यूनिट्स क्या है? 50 and 30 S units which present in the form of 70 S prokaryote ribosomes, ठीक है। प्रोकैरियोटिक राइबोसोम जो होता है, ठीक है, वो 70 एस होता है। 70 एस अगर टूटेगा, ठीक है, तो वो क्या बनाएगा? 50 एस एंड 30 एस। ये सारा कुछ अभी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, इसलिए अभी आपको अगर ये समझ में ना आ रहा हो तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। Ribosome are the site of protein synthesis, ठीक है। सिंथेसिस कहाँ होता है? प्रोटीन राइबोसोम में, ठीक है। Several ribosome may attach to the single mRNA. बहुत सारा राइबोसोम होता है, ठीक है, वो कहाँ होता है? अटैच होता है सिंगल एमआरएनए में, ठीक है, and form a chain which is known as polyribosome and polysomes, ठीक है। और वो बहुत सारा सिंगल एमआरएनए क्या बंद करता है और राइबोसोम जो मिलता है, ठीक है, वो एक साथ चेन बना के क्या बना देता है? पॉलीराइबोसोम या तो पॉलीसोम, ठीक है। This ribosome is a polysome translate the mRNA into the protein. Ribosome में क्या होता है, पॉलीसोम के राइबोसोम में क्या होता है, ये क्या करता है, ट्रांसलेट करता है, ठीक है। किसको ट्रांसलेट करेगा? एमआरएनए को प्रोटीन में, ठीक है। Now inclusion body, inclusion body reserve material in prokaryotic cell, ठीक है। इंक्लूजन बॉडी क्या करता है, रिजर्व करता है मटेरियल को एंड स्टोर इन साइटोप्लाज्म, और वो स्टोर कहाँ कर देता है, साइटोप्लाज्म में, in form of inclusion body, ठीक है। They are not bounded by any membrane system, ठीक है, and lie free in the cytoplasm. Example phosphate granules, ठीक है, साइनोफिसिन ग्रैनुअल्स, ग्लाइकोजन ग्रैनुअल्स, ठीक है। ये सारा कुछ एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है। Gas vacuoles are found in blue, green and purple and green photosynthetic bacteria. Gas vacuoles, ठीक है, ये क्या होता है ये अभी हम लोग समझेंगे, ठीक है, डिटेल में। उससे पहले मैं आपको इसका फंक्शन बता देती हूँ कि ये कहाँ मिलता है, ब्लू ग्रीन एल्गी में मिलता है and purple and green photosynthetic bacterias में मिलता है, ठीक है। इसके बाद हम लोगों को अब पढ़ना है यूकैरियोटिक सेल, ठीक है।
अब आता है यूकैरियोट्स, ठीक है, जो कि हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। और जो मैंने आपको बोला था कि हम पहले एनसीईआरटी के थ्रू पढ़ेंगे, देन हम लोग उसको डिटेल में देखेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, ठीक है, ऑलमोस्ट हाफ एन आवर का हो चुका है, ठीक है।
अब इससे इसका जो डिटेल है, ठीक है, वो ऑलमोस्ट है 1 आवर या वन एंड हाफ आवर्स का हो सकता है, ठीक है। इसलिए हम लोग इसका जो डिटेल्स है जो कि हम लोग को खुद से देखना है वो हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे। Then उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे यूकैरियोट्स, ठीक है। Till then bye.